आज हम organonofmedicine पढ़ने जा रहे हैं। organonofmedicine ये एक ऐसी बुक है जो कि homeopathy का ना फाउंडेशन स्टोन है। अगर आप organon के बारे में नहीं जानते तो इसका मतलब आप homeopathy के बारे में नहीं जानते। organon के बारे में एक बात कही जाती है कि organon को बिना पढ़े homeopathy practice करना उसी तरीके से है जिस तरीके से एक मैप के बिना एक सी में जाना। तो organon की इम्पोर्टेंस इतनी ज़्यादा है homeopathy के अंदर कि अगर आपको organon नहीं आती ना तो आप कभी भी एक सक्सेसफुल होम्योपैथिक डॉक्टर, एक सक्सेसफुल होम्योपैथिक फिजिशियन नहीं बन सकते। सो, इसी नोट के साथ स्टार्ट करते हैं one of the most important subject of homeopathy, organon of medicine. ये बेसिकली कोई सब्जेक्ट नहीं है, ये वो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, ये वो बातें हैं जो हमें ध्यान में रखनी है ड्यूरिंग आवर प्रैक्टिस। तो अगर हमने इन्हें ध्यान नहीं रखा ना तो हमारी प्रैक्टिस वेस्टेज है, हम बिल्कुल भी homeopathy के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस नहीं कर रहे। गीता भी कह सकते हो आप इसे। तो आपको गीता की तरह इस बुक को अच्छे से पढ़ना है। सो स्टार्ट करते हैं। तो organonofmedicine ये बुक डॉक्टर हैनेमैन ने लिखी थी। अब जो हम ये वाली बुक पढ़ते हैं ना, ये देखो इसके टोटल छः एडिशन थे, बट जब जो हम पढ़ते हैं वो फिफ्थ और सिक्स्थ एडिशन कंबाइंड होता है। ऐसा क्यों है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ना देखो जब डॉक्टर हैनेमैन ने organon का सिक्स्थ एडिशन लिखना शुरू किया था तो उन्होंने क्या किया, एक फिफ्थ एडिशन की बुक ली और उसी में नेसेसरी करेक्शंस कर दी, और उसी ऑगमेंटेड फिफ्थ एडिशन की बुक को हम सिक्स्थ एडिशन ऑफ organon कहते हैं। तो वही था सिक्स्थ एडिशन, और इसको ट्रांसलेट डॉक्टर आरी डजन ने किया था इंग्लिश में और डॉक्टर विलियम बोरिक ने किया था। बट आरी डजन के अलावा भी बहुत सारे ट्रांसलेटर्स हैं, जैसे एक मैडम ऑरेली हैं, उन्होंने भी ट्रांसलेट किया है इसी बुक को इंग्लिश में, और भी बहुत सारे ट्रांसलेशन organon के अवेलेबल है मार्केट के अंदर, सो आप उन्हें भी पढ़ सकते हो। बट हम जो बेसिकली पढ़ने वाले हैं वो डॉक्टर आरी डजन का पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सो हम ना इसमें हर एक चीज़ को बिल्कुल डेप्थ से स्टार्ट करेंगे, एक एक चीज़ का मीनिंग इसमें इंपॉर्टेंट है। organon एक ऐसी बुक है ना जिसमें अगर कोई भी बात लिखी हुई है उस बुक के अंदर तो उसका आपको मीनिंग पता होना चाहिए, वो बात आई कहाँ से, सबसे पहले उसका ओरिजिन कहाँ पे हुआ था, क्योंकि ये सारे ही ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल आपसे पूछी जा सकती हैं और आपको पता होनी चाहिए, तभी आपको समझ आएगा कि ये बुक की इतनी बड़ी हिस्ट्री क्यों है और क्यों ये, ये इतनी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। तो organon का मतलब क्या होता है? तो जो organon word है ना वो ऑर्गेनम वर्ड से आया है, जिसका मतलब होता है the tool और the instrument, ठीक है। अब organon word सबसे पहले किसने यूज़ किया था? तो एरिस्टोटल के एक डिसिपल थे, उन्होंने जितनी भी एरिस्टोटल की ट्रीटाइज थी उनको ट्रीटाइज ऑन लॉजिक, लॉजिक के ऊपर जितनी भी उन्होंने पेपर्स लिखे थे उनको एक हेडिंग के अंदर जब कंपाइल करना चाहा तो उस बुक को उन्होंने नाम दिया organon, ठीक है। तो आप समझ सकते हो ये वर्ड कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है। फिर उसके बाद organon basically है क्या? A tool for scientific and philosophical discussion. ये एक टूल है, ठीक है, इसीलिए इसका नाम organon होता है। अब उसके बाद क्या हुआ, लॉर्ड फ्रांसिस बेकन, जिनको हम इंडक्टिव लॉजिक का फादर मानते हैं, इन्होंने लॉजिक के ऊपर एक बुक लिखी जिसका नाम था नोवम ऑर्गेनम।
Sive Indica Vera de Interpretation Nature। ये बहुत बड़ा नाम है, बट आपको इतना तो याद ही रखना है कि नोवे ऑर्गेनम इनका नाम होता है, नोवम ऑर्गेनम, ठीक है। इसका मीनिंग होता है new Organon on true directions concerning the interpretation of nature, जो कि सेकंड पार्ट थी उनकी बुक इंस्टीट्यूशियो मैग्ना का, ठीक है, जिसका मतलब होता है the great इंस्टायूरेशन। ये आपको हिस्ट्री याद करनी है। हिस्ट्री के बारे में ना एक बहुत ही फेमस कोट विंस्टन चर्चिल ने कहा था, जो कि ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे, कि जितना ज़्यादा आप पीछे देख सकते हो ना, आप उतना ही आगे जा सकते हो। The more you can look backward the further you can move forward. So इसीलिए हिस्ट्री को जानना बहुत ज़रूरी है कि ऑर्गेनॉन आया कहाँ से है, ये वर्ड कहाँ से आया और डॉक्टर हैनेमैन ने अपनी बुक का नाम organon of medicine ही क्यों रखा, ठीक है। अब जो आर्ट है ना, जो हमारे ऑर्गेनॉन का जब अभी अभी हम पूरा नाम देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि आर्ट वर्ड आता है, वो भी एक लेटिन वर्ड से आया है, आर्स, जिसका मतलब होता है स्किल या क्राफ्ट। ऑर्गेनॉन के बारे में एक और बात कही जाती है, आर्स लॉन्गा वीटा ब्रेविस, ठीक है, कि ऑर्गेनॉन में जो homeopathy का हीलिंग आर्ट सीखना है ना, तो वो बहुत बड़ा है, आर्स लॉन्गा वीटा ब्रेविस, और हमारी लाइफ उसको सीखने के लिए बहुत छोटी है। तो ऑर्गेनॉन के अंदर जो भी बातें कही गई हैं वो बहुत ज़्यादा डीप हैं और उसको सीखने के लिए हमारी लाइफ बहुत ज़्यादा छोटी है, ठीक है। तो आप ये कोट भी याद रख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये भी, और इससे आपको हमेशा एक मोटिवेशन आता रहेगा कि मेरे को सीखना ही सीखना है ऑर्गेनॉन। अब ऑर्गेनॉन जो वर्ड है वो कहाँ से आया है, इसमें जो मेडिसिन वर्ड यूज़ हुआ है वो कहाँ से आया है, वो देखते हैं। सभी वर्ड्स का जो ओरिजिन है ना वो आपको पता होना चाहिए कि किधर किधर से आए हैं। तो एक लेटिन वर्ड होता था मेडल, जिसका मतलब होता है हील, और एक लेटिन वर्ड एक और होता है मेडिसिना, जिसका मतलब होता है the study of cause, diagnosis, prognosis, treatment of disease and illness. तो इससे बेसिकली प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन का जो ओरिजिन है वो हुआ है। एक और वर्ड होता है मेडिकेरी, जिसका मतलब होता है टू मेडिकेट, हील और क्योर। तो मेडिसिन जो वर्ड है ना वो इन तीनों वर्ड से ओरिजिनेट हुआ है, मेडल, मेडिसिना और मेडिकेरी। अब ये जो ऑर्गेनॉन बुक है ना, इसमें हील वर्ड भी यूज़ होता है, आर्ट ऑफ हीलिंग कहते हैं हम। तो ये जर्मेनिक वर्ड हीलन से डिराइव हुआ है, जिसका मतलब होता है होल। तो ये ना इस बात को पॉइंट आउट करता है कि हमेशा जो हीलिंग है ना वो एक होलिस्टिक मैनर में होनी चाहिए। अब हम ना फर्स्ट एडिशन ऑफ ऑर्गेनॉन के बारे में पढ़ने वाले हैं कि पहली बार ऑर्गेनॉन बनाई कब हैनेमैन। डॉक्टर हैनेमैन ने सबसे पहली बार 1810 में फर्स्ट एडिशन ऑफ ऑर्गेनॉन बनाई थी, जिसका नाम था ऑर्गेनॉन डर रेशनल इन हेलकुंडे, जिसका मतलब होता है Organon of the rational healing science. अभी हम देखेंगे ना उन्होंने इसमें से साइंस वर्ड ड्रॉप कर दिया, रेशनल वर्ड ड्रॉप कर दिया, और इनको ड्रॉप करने के पीछे ना बहुत स्ट्रॉन्ग रीजन देते हैं डॉक्टर हैनेमैन, उनके बारे में एक स्टोरी की तरह समझेंगे। तो फर्स्ट एडिशन ऑफ ऑर्गेनॉन के बारे में मैं अब आपको ना कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो आप नोट कर सकते हो। तो फर्स्ट एडिशन जो है ना, इसके अंदर कितने एफोरिज्म थे, 259 एफोरिज्म थे। अब ये एफोरिज्म क्या होते हैं, तो एफोरिज्म की डेफिनेशन बेसिकली होती है कि कोई भी एक ऐसा cleverly phrased saying, cleverly phrased saying which is use to convey a general truth, ठीक है, इसका मतलब है कि देखो आ, कोई भी ऐसे हमने छोटा सा, जैसे हम संस्कृत में श्लोक बोलते हैं, हिंदी में दोहा बोलते हैं, पर्शियन लैंग्वेज में रुबाइयाँ होती हैं, ठीक है, तो ये सभी क्या है, ये एफोरिज्म्स है। एफोरिज्म का मतलब होता है एक छोटी सी बात जिसके अंदर आप एक जनरल ट्रुथ को बोल रहे हो। तो एफोरिज्म की डेफिनेशन क्या होती है? A shortly cleverly phrased saying the aim of which is to convey a general truth. ये मैंने यहाँ पे लिखी नहीं है, अगर आपने सुनना है तो आप इसको लिख सकते हो, ठीक है। अब एफोरिज्म को ना डिनोट करने का सिंबल होता है एक, ये सिंबल से डिनोट। तो उन्होंने ना 259 एफोरिज्म्स लिखे थे फर्स्ट एडिशन के अंदर और इसको पब्लिश किया था 1810 में। अब इसको पब्लिश किया किसने था, तो वो भी आता है कि Arnold of Dresden, Arnold of Dresden publisher थे इसके, ठीक है। तो ये बात भी आपको याद रखनी है कि आर्नोल्ड ऑफ ड्रेसडन ने पब्लिश की थी फर्स्ट एडिशन ऑफ organon, और हैनेमैन के एक पेशेंट ने इस पब्लिकेशन को फाइनेंस किया था। सो ये था फर्स्ट एडिशन ऑफ organon की हिस्ट्री। अब ना देखो जितनी भी कॉपीज थी ना वो सोल्ड हो गई थी, मतलब इसकी सारी कॉपियाँ बिक गई थी। और इसके अंदर उन्होंने जो सबसे पहली बार क्या करा था, इन्होंने ना गैलर्ट पोएम इसके इंट्रोडक्शन में लिखी थी। अब ये गैलर्ट पोएम क्या होती है, तो गैलर्ट पोएम बेसिकली ये है, आप यहाँ पे देख सकते हो फर्स्ट एडिशन में इन्होंने ना गैलर्ट पोएम लिखी थी। गैलर्ट पोएम थी the truth we mortals need us blessed to make and keep, the all wise slightly covered over but did not bury deep. इसका मतलब हैनेमैन कहना चाहते हैं कि जो ट्रुथ हम ढूंढ रहे हैं ना अबाउट हीलिंग आर्ट, कि कैसे सबकी हीलिंग होगी, तो वो ट्रुथ जो ऑलमाइटी है, जो गॉड है, उन्होंने ना हमसे थोड़ा सा छुपा के रखा है, slightly covered over but did not bury deep. मतलब हमें थोड़ा सा एफर्ट करने की जरूरत है, हम उस ट्रुथ तक पहुंच जाएंगे। तो ये बेसिकली ना उनके कंसाइज को बता रहे हैं कि आप अभी तक जो कर रहे हो this is not the true healing art. आपको अगर ट्रू हीलिंग आर्ट को समझना है ना तो आपको नेचर के लॉ के बेसिस पे चलना पड़ेगा। ये नहीं करना कि नेचर जो करना चाहता हम उसके अपोजिट जाके, नेचर के फ्लो के अपोजिट जाके कोई भी काम कर रहे हैं। हमें नेचर के लॉ के अकॉर्डिंग, नेचर ने खुद से हर एक चीज़ के लॉज बनाए हैं, तो हमें उनको फॉलो करना चाहिए, ठीक है। तो इसमें वो बेसिकली पोलाइटली ना सारे ही फिजिशियंस को बोल रहे हैं कि आप आके वो जो ट्रुथ मैंने डिस्कवर किया है अबाउट the healing art, आप उसको एक्सेप्ट करो, आप उसको खुद से उस पर एक्सपेरिमेंटेशन करो और उसके बाद उसे एक्सेप्ट करो। वो ये नहीं कह रहे कि मेरी कही हुई बात आप एक्सेप्ट कर लो, he is saying कि आप उस चीज़ को खुद से एक्सपेरिमेंट करो और फिर उसके बाद उसको एक्सेप्ट करो। अभी हम आगे देखेंगे कि उन्होंने organon में बाकायदा इस बात को मेंशन किया है कि कैसे वो आ, कैसे डॉक्टर हेरिंग जो थे उनका कन्वर्जन हुआ था टुवर्ड्स homeopathy. डॉक्टर हेरिंग जिन्होंने दस वॉल्यूम्स की एक पूरी मटीरिया मेडिका की किताब हेरिंग गाइडिंग सिम्टम लिख दी थी, उनका कैसे कन्वर्जन हुआ था टू बीइंग अ होम्योपैथ। अब जो फर्स्ट एडिशन के ट्रांसलेटर थे ना, उनका नाम भी आपको अच्छे से याद रखना है। फर्स्ट एडिशन को इंग्लिश में जिन्होंने ट्रांसलेट किया था उनका नाम था सी व्हीलर, ठीक है। आपको ये भी अच्छे से याद रखना है कि सी व्हीलर ने फर्स्ट एडिशन को ट्रांसलेट किया था। कब किया था? 1930 में।
अब जो सेकेंड एडिशन है ना organon का, वो कब आया? तो सेकेंड एडिशन आया था 1819 में। इसके अंदर कितने एफोरिज्म्स थे? इसके अंदर 318 एफोरिज्म थे, 318 एफोरिज्म सेकेंड एडिशन के अंदर। और इसका ना नाम चेंज करके organon डर हेलिकंस्ट कर दिया गया। तो क्यों? हेलिकुंडे का मतलब हुआ करता था मेडिकल साइंस, हेलिकुंस्ट का मतलब होता है हीलिंग आर्ट, ठीक है, आर्ट ऑफ हीलिंग, और हेलिकुंडे का मतलब होता था मेडिकल साइंस। तो हैनीमैन ने मेडिकल साइंस वर्ड हटा के यहाँ पे हीलिंग आर्ट वर्ड यूज़ किया, क्योंकि ना वो कह रहे थे कि हीलिंग, किसी पर्सन को ठीक करना, किसी पेशेंट को ठीक करना, ये एक थ्योरेटिकल साइंस की बजाय एक आर्ट है, एक ऐसी कला है जो आपको सीखनी पड़ेगी। ओवर the time आपको नेचर के लॉस के साथ खुद को ढालते हुए ये कला सीखनी पड़ेगी कि कैसे लोगों को हील किया जाता है। It's not a theoretical science जिसे आप बस पढ़ के या फिर नई नई थ्योरीज खुद से बना के आप कर सकते हो किसी को हील, ठीक है। सो इसलिए उन्होंने नाम चेंज करके हीलिंग आर्ट कर दिया। अब आठ इयर्स का गैप क्यों आया था? तो ना इस समय पे ना बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसिज्म उन्हें झेलना पड़ा जब उन्होंने ये फर्स्ट एडिशन ऑफ organon निकाला था। तो जो सेकंड एडिशन है ना organon के बुक का, वो 1819 एडी में आया था। फर्स्ट एडिशन आपको पता होगा कि 1810 में आया था। तो फर्स्ट एडिशन के नौ साल बाद ही क्यों आया? तो इसके ना बहुत सारे कारण हैं और इसमें जो भी चेंजेस हुए हैं ना, हर एक का एक रीज़न है। इसमें 318 एफोरिज्म थे, जबकि फर्स्ट एडिशन में कितने थे? फर्स्ट के अंदर 259 एफोरिज्म थे, है ना। और ये लिप्जिग में पब्लिश हुआ था। अब इसमें क्या हुआ, हेलिकुंडे, जिसका मतलब होता है medical science, medical science word को हटा के वहाँ पे organon के नाम में हेलिकुंस्ट वर्ड यूज़ किया गया, जिसका मतलब होता है हीलिंग आर्ट। इसके पीछे भी उन्होंने बोला कि देखो मेडिकल साइंस में बेसिकली अगर हम सिर्फ थ्योरी की बात कर रहे हैं तो हैनीमैन इस बात से सेटिस्फाई नहीं थे कि मेडिकल साइंस जो है ना, साइंस कभी भी थ्योरी नहीं हो सकती। साइंस हमेशा एक ऐसी चीज़ होती है जिसे हम अप्लाई कर सकें और उसको अप्लाई करना ही आर्ट है। साइंस को अप्लाई करना एक आर्ट होता है और किसी को हील करना अपनी नॉलेज का यूज़ करके, that is a art. और वो हम तभी सीख सकते हैं जब हम नेचर के साथ चलेंगे, ठीक है। अब इसमें और क्या क्या चीज़ें थी, तो इसमें ना डॉक्टर हैनीमैन का एक पोर्ट्रेट था जिसमें वो एक पेन के साथ बैठे हुए थे, जिसे बनाया था जंग एंड स्टॉल्जेल ने, ठीक है। सबसे पहली बार पोर्ट्रेट ऑफ हैनीमैन इसी पे देखने को मिला था, वो अभी तक भी है। देखो ये है ना पोर्ट्रेट ऑफ हैनीमैन एक है, ऐसा ही एक पोर्ट्रेट हैनीमैन का उस पर बनाया गया था। इसमें गैलर्ट पोएम, मैंने आपको बताया था अभी कि गैलर्ट पोएम क्या थी, जिसमें वो पोलाइटली फिजिशियंस को ट्रुथ को एक्सेप्ट करने की बात कर रहे थे, तो उसको ना इन्होंने रिप्लेस कर दिया ऑडे सपेरे से। ऑडे सपेरे का मतलब होता है डेयर टू बी वाइस, ठीक है, डेयर टू बी वाइस और बोल्ड एंड सेंसिबल। आपको डेयर करना पड़ेगा, आपको हिम्मत करनी पड़ेगी अगर आपको सच के साथ खड़े रहना है तो, ठीक है। और ऑडे सपेरे वर्ड ना सबसे पहले इन्होंने first time medicine of experience के अंदर यूज़ किया था, जो कि इनका एक ऐसे था, ठीक है। अब क्या हुआ, ये ऑडे सपेरे वर्ड आया कहाँ से था, तो वो जब ओल्ड चर्च के पास रहते थे ना, Saint Afra Prince school of Meissen के पास, तो उन्होंने रोमन पोएट थे एक होरेस, जिनका नाम था होरेस, ठीक है, H O R A C. तो उनकी पोएम के नीचे वो लिखते थे हमेशा ऑडे सपेरे। तो वो बहुत ही ज़्यादा वो थे, बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे इनकी पोएम से, इसीलिए उन्होंने इस वर्ड को यूज़ किया, ऑडे सपेरे, इस कोटेशन को यूज़ किया। अब इतना ज़्यादा विरोध क्यों हुआ और नौ साल क्यों लगे? तो आपको देखो फर्स्ट एडिशन ORGANON आने के बाद ना प्रोफेसर बेकर थे बर्लिन में, उन्होंने एक पूरी बुक लिखी थी अगेंस्ट homeopathy. डॉक्टर डॉक्टर ह्यूफलैंड थे, उन्होंने अपनी मंथली जर्नल में homeopathy को ग्रेव ऑफ साइंस बताया था और डाई homeopathy करके एक ऐसे लिखा था। एक मंथली जर्नल पब्लिश की गई थी एंटी ORGANON के नाम से, आर्काइव्स या एंटी होम्योपैथिक। एक और जर्नल पब्लिश की गई थी जिसका नाम था एंटी होम्योपैथिक आर्काइव। तो ये पूरा था कि सेकंड एडिशन में क्या-क्या था इंपॉर्टेंट और कब पब्लिश हुआ था, कितने एफोरिज्म थे और क्या-क्या चेंजेस हुए थे और क्यों चेंजेस हुए थे, मैंने आपको उसका सबका रीज़न भी बता दिया। Now coming to the third edition. अब थर्ड एडिशन में क्या-क्या हुआ था, तो ये 1824 एडी में पब्लिश हुआ था और इसमें 320 एफोरिज्म थे। पिछले वाले में कितने थे, 318, इसमें 320 एफोरिज्म थे। ये कॉटन में पब्लिश हुआ था और इस पर एक फोटोग्राफ भी था डॉक्टर हैनेमैन का। अब फोर्थ एडिशन की, इसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए थे, ठीक है। फोर्थ एडिशन में बहुत सारी नई चीज़ें इंट्रोड्यूस हुई थी, तो फोर्थ एडिशन इंपॉर्टेंट है। तो 1829 एडी में इसको पब्लिश किया गया था आफ्टर फाइव ईयर्स और इसके अंदर 292 एफोरिज्म्स थे। और 1828 एडी में ही हैनेमैन ने chronic disease their peculiar nature and their homeopathic cure ये वाली बुक लिखी थी और इसका फर्स्ट एडिशन पब्लिश किया था, ठीक है। अब फर्स्ट टाइम इन्होंने सोरा के बारे में बताया था, सोरा मियाज्म के बारे में बताया था, कॉज ऑफ ऑल डिजीज़। उन्होंने बोला था कि जितनी भी बीमारियां होती हैं ना, वो उन सब का अल्टीमेट कारण मियाजम्स होते हैं, ठीक है, इसकी बात कही थी। और ये सबसे पहले फोर्थ एडिशन में इंट्रोड्यूस किया था। तो थ्योरी ऑफ क्रॉनिक डिजीज़ सबसे पहली बार फोर्थ एडिशन में इंट्रोड्यूस की गई थी और सबसे पहली बार इंट्रोडक्शन टू ORGANON भी इसी एडिशन में उन्होंने लिखा था। इसके ट्रांसलेटर थे चार्ल्स एच डेवरिएंट, जिन्होंने 1833 एडी में इसको ट्रांसलेट किया था और इसको पहला ट्रांसलेशन माना जाता है, पहली बार किसी ने भी इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था ORGANON को। नाउ अब फिफ्थ एडिशन के बारे में देखते हैं। तो फिफ्थ एडिशन 1833 एडी में पब्लिश हुआ था। इसके अंदर 294 एफोरिज्म्स थे और ये लास्ट एडिशन था जो during the life time of Hahnemann publish हुआ था। मतलब हैनेमैन की लाइफ टाइम में टोटल एक से लेके पाँच तक के ORGANON के एडिशंस पब्लिश हो चुके थे। और इसमें क्या-क्या चीज़ें नहीं थी, तो थ्योरी ऑफ वाइटल फोर्स को इंट्रोड्यूस किया गया था, थ्योरी ऑफ ड्रग डायनामाइजेशन को इंट्रोड्यूस किया गया था पहली बार फिफ्थ एडिशन में। और इसके ट्रांसलेटर थे doctor R E Dejean. Doctor C Wesselhoeft ने भी इसका ट्रांसलेशन किया था, बट आर ई डेजन वाला ज़्यादा एक्सेप्टेड वर्जन है ट्रांसलेशन का, ठीक है।
अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे लेटेस्ट सिक्स्थ एडिशन पे। तो सिक्स्थ एडिशन के बारे में ऐसा कहा जाता है ना कि हैनेमैन ने आ, अपनी डेथ से पहले ही इसको पूरा रेडी करके रखा था। 1842 के अंदर ही इसको रेडी कर दिया था हैनेमैन ने। और इसके अंदर टोटल 291 एफोरिज्म थे। बट इसका पब्लिकेशन कब हुआ था? 1921 एडी। इसके पीछे ना एक बहुत ही बड़ी कहानी है कि कैसे कैसे ये दो बार खोने से बची थी बुक और उसके बाद भी कितना स्ट्रगल करना पड़ा था इसको पब्लिश करवाने के लिए। और इसको ना मोस्ट परफेक्ट माना जाता है, most perfect of them all. Hahnemann ने इसको सबसे ज़्यादा परफेक्शन के साथ लिखा था, ठीक है। इसके अंदर दो चीज़ें थी, फिफ्टी मिलीसिमल स्केल और theory of repetition of doses. और इसमें कई जगह पे क्या किया गया था, वाइटल फोर्स की जगह वाइटल प्रिंसिपल टर्म यूज़ की गई थी। और इसके ऊपर ना बहुत सारी कंट्रोवर्सी थी सिक्स्थ एडिशन के organon के ऊपर। कई लोग इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे जब ये पब्लिश हो चुका था, बट यही वो परफेक्ट एडिशन है जो आज हम पढ़ते हैं। सो organon का ये इंट्रोडक्शन जानना आपके लिए उतना ही ज़रूरी था जितना कि इस बुक को पढ़ना ज़रूरी है। और ये ऐसे क्वेश्चन थे जितने भी मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं ना, ये एज it is आपसे पूछे जा सकते हैं वाइवा के अंदर। तो आपको अच्छे से बिल्कुल ये सारे पॉइंट्स पता होने चाहिए organon के बारे में। अब मैं कल से थोड़ा बहुत बेसिक इंट्रोडक्शन और दे के फिर उसके बाद एफोरिज्म वन से हम स्टार्ट करने वाले हैं organon. अभी थोड़ी सी टेक्निकल डिफिकल्टी की वजह से मैं नहीं कर सकता, but from the very next video हम एफोरिज्म वन से स्टार्ट करने वाले हैं। तो आज मैंने आपको जो भी पढ़ा है ना, आपको बिल्कुल अच्छे से बाय हार्ट लर्न कर लेना है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।